चर्चित्स्थान चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको ब्रिज ओफ पीस, तबिलिसी, जोर्चिया दिखाएंगे। पुल अपने आप में एक तुरंद पहचाने जाने योग्य प्रतीक है क्योंकि यह दो अलग-अलग तत्मों को जोडता है और संचार, समझ और शांती को बढ़ावा देने के प्रयास में कई लोगों, संस्कृति और वैचारिक द्रिश्टिकोनों के बीच संबंधूं को तबिलिसी में मतक्वारी नदी पर, मेटिकी और बाराच्श्विली पुलों के बीच, शांती पुल है यह राइक को औरेकल स्ट्रीट से जोडता है इस प्रिच पुनर जीवित तबिलिसी का प्रतिन अधित्व करने आया है 6 मई 2010 को इसे औप्चारे को घाटन प्राप्त हुआ पुल को मिशे दी लुका द्वारा डिजाइन किया गया था जिन्होंने राश्ट्रपती महल और एमाय भवन भी डिजाइन किया था और फिलिप मार्टिनो प्रकाश व्यवस्था के प्रभारी थे वह एमाय भवन, राश्ट्रपती महल और टीवी टावर के लिए प्रकाश डिजाइन का मालिक है। जब रात में नदी पर रोशनी दिखाई देती हैं तो कांच का यह फुल मनमोहक होता है। राइक पार्क, जो पीस प्रिज के करीब है, मनोरंजन पार्क के साथ एक अच्छी तरह से रखा गया पार्क है जो टेहलने और आराम करने के लिए बहुत अच्छा है। आप केबल कार से यहां से नारिकला तक जा सकते हैं और शहर के लुभावने हवाई द्रिश्यों का आनन ले सकते हैं। पुल से Presidential Palace, तबिलिसी टॉवर और नारिकला किला सभी सपश्ट रूप से देखे जा सकते हैं। तबिलिसी के सबसे व्यस्त क्षेत्रों में से एक पीस प्रिज है। पुल की समकालीन शेली एतिहासिक तबिलिसी क्षेत्र में विविधता जोडती है। इसकी वास्तुकला के लिए पुल स्टील फ्रेम और ग्लास पैनल से बना है। साथ में, कांच के पैनल 150 वर्ट मीटर का एक शामियाना बनाते हैं जो फुटपात को कवर करता है। चार मजबूत स्टील कॉलम पूरे निर्मान को पकड़ते हैं, और रस्यों का उप्योग फ्रेम से पत को निलमवित करने के लिए किया जाता है। ये 156 मीटर लंबा है। रात में 50,000 प्रकाश बलबोंधवारा विशेश परिवर्तन शीर प्रकाश व्यवस्था प्रदान की जाती है। आधिकारिक जानकारी के अनुसार, शेहर के बजट ने फुल की कुल लागत प्राइप पर योजना को छोड़कर के लिए 12.5 मिलियन जी एल प्रदान किया। पीस प्रिज एतिहासिक तबिलिसी के आधार पर आधुनिक वास्तुकला का एक अभिनव नमूना है। प्रिज करें। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा चर्चित जगहों पर हमारे पास 200 से अधिक वीडियो हैं लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें देखते रहें